दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं cricket india और डेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज तारीख हो चुकी है सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस और इस वीडियो में हम रोजाना की तरह बात करने वाले हैं आज की तारीख में क्रिकेट के रिगार्डिंग जितनी भी बड़ी बड़ी खबरें, ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है, सभी अपडेट्स को हम वन बाय वन बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली एनालिसिस करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, चलिए फटाफट हम बात करते हैं आज दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों की। तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा आईपीएल दो हज़ार चौबीस को लेकर। जी हां, बीसीसीआई और आईपीएल दो हज़ार चौबीस में पार्टिसिपेट करने वाली दस की दस टीमें फिलहाल पूरी तरह से जोरों शोरों से आईपीएल के नेक्स्ट एडिशन के लिए अपनी तैयारियों में जुटी है। जहां पर भाई सबसे पहले दिसंबर मंथ में हमें आईपीएल दो हज़ार चौबीस के मिनी ऑक्शंस देखने को मिलने वाली है और ऐसे में कल हमें यहां पर बीसीसीआई और आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की आईपीएल दो हज़ार चौबीस के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ी मीटिंग देखने को मिली, जिस मीटिंग में बीसीसीआई और आईपीएल गवर्निंग काउंसिल ने मिलकर तीन बहुत ही बड़े डिसीजंस लिए हैं। चलिए तीनों डिसीजंस के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो फर्स्ट अपडेट निकल कर आ रहा है नीलामी के वेन्यू को लेकर, जहां पर भाई अभी तक तो ऐसा सस्पेंस था कि भारत में हमें चेन्नई या फिर मुंबई इन दोनों में से किसी एक जगह पर आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों अचानक से यहां पर शॉकिंग खबर निकल कर आई, जहां पर भाई आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी को होस्ट करने के लिए बीसीसीआई बाहर प्लान कर रहा है। जी हां, ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई हमें दुबई में यहां पर आपकी आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी देखने को मिलने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो अपडेट निकल कर आ रहा है नीलामी की डेट्स को लेकर। आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी की तारीखों के ऊपर भी फाइनल अपडेट हमें देखने को मिल गया है, जहां पर भाई पहले तो ऐसा क्लेम किया जा रहा था कि भाई हमें लास्ट वीक ऑफ दिसंबर दो हज़ार तेईस में आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी देखने को मिलेगी। दो टेंटेटिव डेट्स निकल कर आई थी, जहां पर पच्चीस दिसंबर और छब्बीस दिसंबर तारीख बताई जा रही थी। लेकिन कल दोस्तों यहां पर बीसीसीआई ने खुद ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर कंफर्म कर दिया है कि अठारह दिसंबर या फिर उन्नीस दिसंबर को हमें दुबई में आईपीएल दो हज़ार चौबीस की नीलामी देखने को मिलने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो अपडेट यहां पर निकल कर आ रहा है आईपीएल दो हज़ार चौबीस की ट्रेड विंडो को लेकर। जी हां, एक बार फिर से यहां पर बीसीसीआई ने आईपीएल दो हज़ार चौबीस की ट्रेड विंडो को एक्टिवेट कर दिया है। अब यहां पर जब तक रिटेंशंस जारी नहीं हो जाते हैं तब तक यह ट्रेड विंडो एक्टिवेट रहेगी, जहां पर टीमें हमें आ, मतलब स्क्वाड से अपने प्लेयर्स को एक्सचेंज करती हुई नजर आ सकती है।
एक दो टीमों के बीच फिलहाल अभी भी बातचीत चल रही है। यहाँ पर गुजरात टाइटंस और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम आपस में एक ट्रेड करना चाहती है। हालांकि खबर पूरी तरह से डिस्क्लोज नहीं हुई, लेकिन दोस्तों जैसे हमें यहाँ पर फाइनल अपडेट देखने को मिल जाता है तो अपडेट आपको सबसे पहले Cricket India Channel ही प्रोवाइड करने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में भारतीय टीम के अगले मैच को लेकर, जहां पर मैंने आप सभी लोगों तक पहले ही अपडेट पहुंचा दिया था कि उनतीस अक्टूबर को भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बजे से लखनऊ के स्टेडियम में भारत और इंग्लैंड आमने सामने होने वाली हैं। और ऐसे में इस शानदार मैच के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन को लेकर बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहां पर आपको बताना चाहूंगा कि भाई हमारे यहां पर इस मैच में भी हार्दिक पांड्या सिलेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं है, जिसके चलते एक अलग प्लेइंग इलेवन तैयार हो रही। चलिए प्लेइंग इलेवन पर नजर डालते हैं। तो ओपनिंग करने उतरेंगे कैप्टन रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल, नंबर तीन पर हमें विराट कोहली देखने को मिलेंगे, नंबर चार पर होंगे श्रेयस अय्यर, नंबर पांच पर के एल राहुल, नंबर छह पर सूर्य कुमार यादव, नंबर सात पर हमें यहां पर रविंद्र जडेजा देखने को मिलेंगे, नंबर आठ पर हमें डेफिनेटली मोहम्मद शमी देखने को मिलेंगे, नंबर नौ पर कुलदीप यादव, नंबर दस पर जसप्रीत बुमराह और नंबर ग्यारह पर हमें मोहम्मद सिराज देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों कुछ ऐसी होने वाली इंग्लैंड के खिलाफ होने वाले शानदार मैच के लिए मेरे मुताबिक मेरी पर बेस्ट इलेवन, लेकिन आपके मुताबिक कैसी होनी चाहिए प्लेइंग इलेवन, क्या बदलाव यहां पर करने चाहिए, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर के, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यदि आप सभी लोग क्रिकेट से जुड़ा हर छोटा बड़ा अपडेट पूरे इंटरनेट पर सबसे पहले पाना चाहते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में आपको हमारे Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, आप हमारे Telegram चैनल cricket india को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है हार्दिक पांड्या को लेकर, जहां टीम इंडिया के one of the best allrounder Hardik Pandya India versus Bangladesh match के दौरान गंभीर इंजरी का शिकार हो गए थे, पैर में इंजरी थी, जिसके चलते उनको भाई बीच मैच बाहर होना पड़ा था। India versus New Zealand match में भी वो प्लेइंग इलेवन में सिलेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं थे। इंडिया वर्सेस इंग्लैंड मैच से भी वो पूरी तरह से टोटली रूल्ड आउट हो चुके, जिसके बाद सभी के जहन में जो सबसे बड़ा सवाल है वो यही है कि भाई हार्दिक पांड्या कब यहां पर कमबैक करने वाले। तो भाई बी सी सी आई ने उनकी इंजरी के ऊपर फाइनल अपडेट दे दिया है, जहां पर अस्सी टू पचासी परसेंट वो अपनी इंजरी से रिकवर कर चुके हैं, लेकिन उनके लिगामेंट में कुछ इश्यू जिसके चलते यहां पर अगले तीन या फिर चार मैचेस वो मिस करने वाले हैं। यानी भाई अब यह है तो confirm India versus England match नहीं खेलेंगे, इंडिया वर्सेस श्रीलंका मैच नहीं खेलेंगे। और वही थोड़ी सी उम्मीद है कि भाई India versus South Africa match में वो हमें भारत की प्लेइंग इलेवन में कमबैक करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है इंडियन टीम के नए कोच को लेकर। जी हां, वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के बाद एक नए कोच के साथ हमें भारतीय टीम देखने को मिल सकती है। जी हां, आप सभी को बिल्कुल अच्छी तरह से पता है कि I C C O D I world cup दो हज़ार तेईस के जस्ट बाद हमें भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक चार या फिर पांच मैचों की बहुत ही जबरदस्त टी ट्वेंटी सीरीज देखने को मिलेगी, जहां पर भारत की बिल्कुल युवा टीम हमें खेलती हुई नजर आने वाली है। सभी सीनियर खिलाड़ी हमें इस सीरीज में रेस्ट करते हुए नजर आएंगे। हार्दिक पांड्या वहां पर कैप्टनसी करते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि भाई टी ट्वेंटी फॉर्मेट के कैप्टन फिलहाल हार्दिक पांड्या ही है। लेकिन दोस्तों इस सीरीज के कोच को लेकर, हेड कोच को लेकर बड़ी खबर निकल कर आई है, जहां पर राहुल द्रविड़ हमें रेस्ट करते हुए नजर आएंगे और वी वी एस लक्ष्मण हमें यहां पर भारतीय टी ट्वेंटी टीम की कोचिंग करते हुए हेड कोच के पद पर हमें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिखाई देने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल्स की रेस को लेकर। जी हां, रेस काफी इंटरेस्टिंग हो चुकी है और भाई कल जैसे ही श्रीलंकन टीम ने इंग्लैंड को हराया तो भाई कहीं ना कहीं इंग्लैंड टीम का कॉन्फिडेंस और साथ ही साथ उनके प्लेऑफ्स में उनके सेमीफाइनल्स में क्वालिफाई करने के चांसेस, दोनों चीजें यहां पर डाउन हो गई है। पहले ही काफी घटिया परफॉर्मेंस इस टीम ने कर रखा था और भाई मतलब श्रीलंका से ये जिस तरह से हारे हैं ना, सीरियसली भाई सबसे बड़े चोकर्स हमें यहाँ पर यह टीम देखने को मिली है। और भाई next match India versus England होगा और भाई आ, मतलब जिस तरह से उनका कॉन्फिडेंस नीचे की तरफ गया है तो भाई भारत भी उनको वन साइडेड पटकनी देगा और भाई जैसे ये भारत से हारेंगे तो सेमीफाइनल्स के सिनेरियो से पूरी तरह से रूल्ड आउट हो जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, कौन सी चार टीमें करेंगी क्वालिफाई? मेरी प्रिडिक्शंस की बात करते हैं तब के टेबल टॉपर भारतीय टीम होगी आपकी यहाँ पर न्यूजीलैंड टीम होने वाली है, थर्ड आपकी यहाँ पर साउथ अफ्रीकन टीम होगी, फोर्थ स्पॉट को लेकर थोड़ा सा सस्पेंस बरकरार रहेगा ऑस्ट्रेलिया या फिर पाकिस्तान। लेकिन आपको क्या लगता है कौन सी होगी चौथी टीम, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है लेजेंड्स क्रिकेट लीग दो हज़ार तेईस को लेकर। जी हां, भारत में ही भारत के पांच अलग अलग वेन्यूज पर अठारह नवंबर से नौ दिसंबर के बीच यह शानदार सीरीज हमें देखने को मिलने वाली है। अब की बार दो नई टीमों का एडअप किया गया है, छह टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। सभी टीमों के फाइनल स्क्वाड्स भी ऑलरेडी रिवील हो चुके हैं। सीरीज का पूरा शेड्यूल भी यहां पर आधिकारिक तौर पर रिवील हो चुका है, जिसकी सभी इंफॉर्मेशन को ऑलरेडी हम अपने चैनल पर शेयर कर रख चुके हैं। लेकिन इसी बीच यहां पर बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है इस सीरीज की लाइव टेलीकास्टिंग डिटेल्स को लेकर, जहां पर आधिकारिक तौर पर कंफर्म कर दिया गया है कि लेजेंड्स क्रिकेट लीग दो हज़ार तेईस को भारत में स्टार स्पोर्ट्स कवर करेगा। टीवी पर हमें जियो सिनेमा ऐप पर, मतलब मोबाइल में हमें जियो सिनेमा ऐप पर बिल्कुल फ्री में लाइव टेलीकास्टिंग इस सीरीज की देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों आज दिन भर क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरें, सभी खबरों के ऊपर आपके क्या ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe cricket India. Thanks for watching.